श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? आज अपरा एकादशी है और गुरुवार का दिन भी है, तो आपको पीपल के पेड़ के यहाँ पर बहुत ही अचूक उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर लिखें। देखिए, आज सर्वार्थ सिद्धि योग, गज केसरी योग और आयुष्मान योग का दुर्लभ योग है, तो इसी योग में आपको उपाय करना है। हम आपको दो उपाय बताएंगे, दोनों में से जो सर्वोत्तम आप जो कर सकें वो आप कर लीजिएगा। देखिए, सबसे पहला उपाय तो ये है कि आज के दिन जो अपरा एकादशी की जो कथा है वो पीपल के पेड़ से जुड़ी हुई है, क्योंकि पीपल पर जो आत्मा थी उसे मुक्ति मिली थी। तो आज आपको क्या करना है, एक तांबे के पात्र के अंदर जल भरना है, उसके अंदर एक चुटकी हल्दी डालना है और थोड़े से ग्यारह दाने काले तिल के आपको डालना है, क्योंकि काले तिल भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय है और हल्दी भी जो है भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय है। और ये जल का पात्र आप आज के दिन पीपल के जड़ में आपको डालना है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए। और मन में यही भावना रहनी चाहिए कि जिस प्रकार वो आत्मा तरी थी उसी प्रकार मेरे जीवन के जो भी विघ्न हैं भगवान आपको दूर करने हैं और मेरे हर काम आपको बनाना है। तो बस आपको इतना सा उपाय करना है। और साथ ही साथ हो सके तो आज के दिन घी का दीपक, उसके अंदर एक चुटकी हल्दी डाल करके आप पीपल की जड़ में आपको रख करके आना है। ध्यान रखें, आज के दिन आपको पीपल के पेड़ को छूना नहीं है। ये हो गया पहला उपाय। अब दूसरा उपाय जो है वो आपकी नौकरी के लिए, आपकी तरक्की के लिए। देखिए, करना क्या है, एक तांबे के पात्र के अंदर जल भरना है और उसके अंदर गंगा जल की बूंदें डालना है। यदि गंगा जल नहीं है तो केवल आपको जल भरना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, उसके अंदर आपको तुलसी जी के ग्यारह पत्ती डालना है। लेकिन ध्यान रखें, एकादशी पर तुलसी जी को स्पर्श नहीं किया जाता। तो आप पत्ते कहाँ से लाएंगे? यदि आपके पास पुराने पत्ते रखे हुए हैं तो वो इस्तेमाल करें, यदि पुराने नहीं हैं तो तुलसी जी के आसपास जो नीचे घिरे हुए पत्ते ना, उनको जल में शुद्ध करके, साफ करके उसके बाद आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। ग्यारह पत्ते आपको जल के पात्र के अंदर डाल देना है। अब आपको किसी भी विष्णु अवतार के मंदिर में जाना है। राम भगवान की चल जाएं, कृष्ण भगवान के चल जाएं या स्वयं भगवान विष्णु के मंदिर में चल जाएं। थोड़ी देर आपको जल का पात्र वहीं पर रखे रहने देना है, उसके ऊपर कुछ ढक दीजिएगा, लाल कपड़ा या कुछ भी, और ओम नमो भगवते वासुदेवाय का आप जाप कर लीजिएगा कम से कम एक सौ आठ बार। उसके बाद उस जल के पात्र को उठाइएगा और वो आप किसी भी पेड़ की जड़ में आपको डाल करके आ जाना है। और आपकी जो भी नौकरी से संबंधित जो भी परेशानियां हैं, यदि आपको यदि आपको नौकरी नहीं मिल रही है, यदि आपकी नौकरी ढंग से नहीं चल रही है, व्यापार ढंग से नहीं चल रहा है, तो आपको इसकी प्रार्थना करनी है। तो बहुत ही अचूक उपाय है, इस एकादशी पर ज़रूर करिएगा। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।